Hi guys, welcome to my blog. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो सुबह का टाइम हो रहा था और हम सब नहा धो के फ्री हो गए और आज है होली। तो आप सभी को मेरी तरफ से, मेरी फैमिली की तरफ से Happy Holi. तो यहाँ बस मैं अपने नहा धो के पूजा पाठ करके आ गई हूँ और अब जा रही हूँ मैं सीधा किचन में। और किचन में मैं बना रही थी, यहाँ पे बना के रखी, देखिए मैंने खीर बनाई है और खीर बना के रख रख ली है। और इधर मैंने बनाई है आलू मटर की सब्ज़ी। तो आज के ना हमारे यहाँ पकवान बनाते हैं होली पर, तो मतलब एक तो होली ऊपर से पकवान, मतलब हर चीज़ का डबल वो हो जाता है। और ये है मूंग की दाल जो मैं बनाऊंगी कचौड़ी, और ये दाल है, इनके मगोड़े बनाऊंगी। तो बस मैं इसको बाउल में मैं पीस पास के रखी हुई है और मैंने जो कचौड़ी की दाल वो उसको भून के रख लिया है। तो अब इसमें और मैं पालक डाल के पकौड़े बनाऊंगी। तो यहाँ मैं डाल लेती हूँ पालक, वो मैंने कट के रखा हुआ, तो यहाँ नमक डाल देंगे इसके अंदर, थोड़ा सा गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, और मैं ज़्यादा मसाले नहीं डालूँगी इसमें क्योंकि मेरा छोटा बेटा भी खाएगा और ज़्यादा तीखा हो जाएगा तो फिर वो नहीं खा पाएगा, इसलिए तो मैं जो मसाले डालूँगी लिमिट में डालूँगी ताकि वो भी सब कुछ खा सके। और यहाँ मैंने पालक डाल दिया उसके अंदर। हम अब कर लेंगे इसको मिक्स। लीजिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इस पर रखेंगे कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे ऑयल इनको फ्राई करने के लिए। तो गाइस का आ, मतलब बहुत सारी जगह पे दो दिन की होली मनाई गई है। तो आप कमेंट करके बताना कि आपके यहाँ पे छः तारीख को मनाई गई है या सात को मनाई गई है। तो मैं डाल देती हूँ यहाँ पे ऑयल। और मैंने अभी कचौड़ियों के लिए आटा नहीं लगाया था, तो मैं आटा लगा लेती हूँ साथ में जब तक हमारा रिफाइंड ऑयल गर्म हो रहा है।
क्योंकि कचौड़ी बनानी है मुझे, आलू की कचौड़ी और थोड़ा सा दाल की कचौड़ी। दाल की कचौड़ी मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि जो मेरा बेटा है उसको बहुत ज़्यादा पसंद है दाल की कचौड़ी। और आलू की मतलब खा लेता है, लेकिन उसको जब भी कोई फेस्टिवल या कोई त्यौहार पड़ता है वो आलू, दाल की कचौड़ी माँगता है। तो मैंने यहाँ पे दाल की उसकी और इसमें थोड़ा सा मैंने आटे में डाला है रिफाइंड ऑयल और इसमें क्या ना नमक और अजवाइन ये सब डाल दो तो मतलब एकदम खस्ता सी कचौड़ी बनती है। तो मैंने आटा में लगा लिया कचौड़ियों का और ये जो आटा लगाया मैंने दोनों कचौड़ियों में काम आएगा, आलू की में भी और दाल की में भी। तो पहले मैं इसमें थोड़े से, क्योंकि जो पकौड़े हैं ना तो इसके लिए कम गरम, मीडियम साइज़ का तेल चाहिए। अगर ज़्यादा गरम तेल में डालेंगे तो ये ऊपर से तो पक जाते हैं, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो हमने इसको मीडियम ऑयल में ही डाल के रखना है, ताकि अच्छे से अंदर से सिक सक, सिक, अच्छे से सिक जाए। तो इसलिए सबसे पहले मैं पकौड़े ही डालूँगी जब तक मैं और आटा वाटा आलू आलू वगैरह मिक्स करके रख लूँ। अभी मैंने आलूओं में नमक मसा, मसाले नहीं लगा के मिक्स करके नहीं रखे हुए इसलिए। तो मसाले मिक्स करूँगी तब तक ये पकौड़े सिक जाएँगे मेरे। पकौड़े हैं, दाल की कचौड़ी हैं, इनमें बहुत टाइम लगता है सिकने के लिए, क्योंकि ये स्लो गैस पे ही सेकी जाती हैं इसलिए। ये मैंने दाल निकाल ली है कचौड़ियों वाली। और यहाँ मैं साथ में कचौड़ी भी भर लेती हूँ। क्योंकि क्योंकि वो फ्राई हो रहे हैं तब तक मैं कचौड़ी भर भर के रख लेती हूँ। फिर एक साथ छः से सात कचौड़ी बन जाएँगी इसमें छोटी छोटी तो एक साथ जब फ्राई होती है कचौड़ी फूल भी जाती है और स्लो गैस पे वो होंगी तो मतलब टाइम भी लग जाता है। तो चलो मैं भर लेती हूँ। पकौड़े सिक चुके हैं, सॉरी मगोड़े सिक गए हैं, मूंग की दाल के मगोड़े सिक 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 गए तो मैं इनको निकाल लेती हूँ।
मैंने एक साथ से छः से सात कचौड़ी डाल दी हैं और कुछ कचौड़ी सीख भी गई हैं, देखिए। मैं निकाल लेती हूँ उनको। और और मैं अब दे देती हूँ उनको खाने के लिए। तो यहाँ मैंने सब्ज़ी ले लिया, खीर ले लिया। खीर बनाई थी मैंने, साबूदाना और चावल की बनाई थी और कचौड़ी रख दी है, थोड़े मगोड़े रख दिए हैं और पूड़ी मैं निकाल देती हूँ। और मैंने दो पूड़ी बेल ली है, निकाल ली है। तो मैं देने जा रही हूँ इनको खाने के लिए और बेटा भी मेरा नहाया नहीं है, अभी वो मैं उसको नहीं दूँगी खाने के लिए, वो नहा धो के बैठे हुए हैं खाने के लिए तो मैं दे दी है। और बेटा मेरा गया है नहाने के लिए, वो तब से होली खेल रहा था बाहर, दोनों ही होली खेल रहे थे, बलून्स भर भर के कलर वाले बाहर रोड पर फेंक रहे थे वो। तो बस मैं उनके लिए मतलब और बना के फ्री हो गई। और देखिए ये खीर है, ये आलू मटर की सब्ज़ी है और ये है दाल की कचौड़ी और ये है आलू की कचौड़ी और ये है मूंग दाल के मगोड़े पालक पालक डाल के। तो चलिए मैं अपना खाना दे देती हूँ और साथ में मैं अपने ब्लॉग का भी यही एंड करूँगी। अगर मेरा आपको ब्लॉग पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा ब्लॉग कैसा लगा आपको। और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, happy Holi.